फ्रेंड्स, हमारे पास कुछ Hibiscus के पौधे हैं जो अभी भी बहुत अच्छे से फूल दे रहे हैं फ्रेंड्स, पर मैं आज इसके साथ बहुत ही बुरा करने वाली हूँ इस पौधे के साथ। और भी कुछ Hibiscus के पौधे हैं उसके साथ फ्रेंड्स, मुझे अच्छा नहीं लग रहा है इसको कट करने में, पर क्या करूँ, पौधे को बचाना है तो मुझे कट करना ही पड़ेगा क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा कीड़े लग रहे हैं फ्रेंड्स। और देखिए सर्दी में इसके पत्ते बहुत ही खूबसूरत हो जाते हैं, फूल नहीं भी आते हैं तब भी बहुत ही खूबसूरत लगते हैं। जैसे क्रोटन के पत्ते खूबसूरत लगते हैं वैसे ही इस वाले Hibiscus के पत्ते खूबसूरत लगते हैं friends. Hello my dear friends, मैं बबली आप सभी का स्वागत करती हूँ अपनी बगिया में। तो उम्मीद करती हूँ कि आज का टॉपिक आप सबको ज़रूर पसंद आएगा, तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना। हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब भी कर लेना। तो देखिए इस वाले Hibiscus के पत्ते बहुत ही खूबसूरत होते हैं और ये भी देसी Hibiscus ही है फ्रेंड्स, पर मैं आज इसकी कटाई छटाई करने वाली हूँ। मुझे थोड़ा लेट हो गया फ्रेंड्स, पर ये काम हमें नवंबर में ही कर लेना चाहिए, पर मैं दिसंबर के स्टार्ट में कर रही हूँ क्योंकि नवंबर के लास्ट तक हम लोग गांव चले गए थे और छठ में, तो थोड़ा काम नहीं हो पाया। उस टाइम जाने से पहले इसमें बहुत ज़्यादा फूल आ रहे थे, अभी भी फूल आ रहे हैं फ्रेंड्स, पर इसमें बहुत ज़्यादा कीड़े लग रहे हैं। तो एक भी फूल मुझे तोड़ के भगवान को चढ़ाने में नहीं हो रहा है क्योंकि बहुत ज़्यादा कीड़े हैं, इससे अच्छा हम कट कर देते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, इसको मैं ब्लेड से ही कट की हूँ, नए ब्लेड ली हूँ क्योंकि मेरे पास कटर नहीं है। साफ कटर से हमें कट करना चाहिए किसी भी पौधे की कटाई छटाई करनी हो तो। और देखिए इसको तो दो तीन दिन पहले कर दी थी, अब हम इस वाले सफ़ेद वाले Hibiscus को कर लेते हैं। पर देखिए इसमें भी देखिए कितने अच्छे से कली है, पर फ्रेंड्स अभी ना इसमें फूल खिलने में बहुत टाइम लग जाता है, तो इससे अच्छा है कि हम पौधे को थोड़ा रेस्ट दे दें क्योंकि काफ़ी दिनों से खिल रहा है। फिर फरवरी में फ्रेंड्स इसमें बहुत सारे ब्रांच नए नए आएंगे। और इधर देखिए कुछ Hibiscus के पौधे हैं जिसके कि पत्ते सब थोड़ा हटा दी हूँ क्योंकि फ्रेंड्स ये सब ना ठंड में ही खिलते हैं, इसीलिए इस सब की कटाई छटाई नहीं की हूँ। इसमें भी बहुत ज़्यादा कीड़े लग रहे हैं, तो कीड़े लगने का एक कारण ये भी है फ्रेंड्स कि मिट्टी हमेशा गीले रहते हैं तब भी पौधे में बहुत ज़्यादा कीड़े लगते हैं, तो थोड़ा मिट्टी को भी हमें सुखाना ज़रूरी रहता है। इस सब पौधे को मैं धूप वाले जगह में दूँगी। और देखिए मैं ब्लेड से ही कट कर रही हूँ। इसमें देखिए कीड़े नहीं लगे हैं तब भी मैं जितने भी Hibiscus है, देसी Hibiscus, सारे को मैं अभी कट कर देती हूँ। और यहाँ पे देखिए ये पौधा काफ़ी लंबा हो गया है, तो हम कटिंग भी लगा लेंगे फ्रेंड्स। जो भी ब्रांच इसमें से निकलेगा उसको हम फेंकेंगे नहीं, कटिंग के रूप में लगा लेंगे। जितना उसमें से अब रिजल्ट मिलेगा उतने हमारे पास पौधा तैयार हो जाएगा। तो देखिए मैं इतने बराबर में इसको कट की हूँ, ज़्यादा छोटे नहीं की हूँ फ्रेंड्स। और देखिए नीचे मैं अभी सर्दी के कुछ पौधे लगा दूँगी और इसमें ना अभी से ही धीरे धीरे नए नए ब्रांच आना स्टार्ट हो जाएगा क्योंकि धूप निकलेगा ना तो फिर ब्रांच आना स्टार्ट हो जाएगा।
और फरवरी मार्च तक ये पौधा अच्छे से भर जाएगा फ्रेंड्स। तो हमें ये काम नवंबर में ही कर लेना चाहिए, क्योंकि फ्रेंड्स ये पूरे गर्मी बरसात में फूल देते हैं। और देखिए यहाँ पे कटिंग सब है, तो इस सबको मैं कटिंग के रूप में लगा लूँगी, तो वो आपको अगले वीडियो में देखने को मिलेगा फ्रेंड्स। और देखिए बिल्कुल खाली लग रहा है अभी, तो अभी सर्दी के पौधे सभी नहीं खिल रहे हैं। और गर्मी के देखिए पूरे पौधे को मैं काट छाट के हटा दी, तो बिल्कुल अभी खाली हो गया है। तो फ्रेंड्स इस टाइम थोड़ा फूल की कमी हो जाती है। अगर हम फ्रेंड्स दुर्गा पूजा के बाद ही थोड़ा अपने गार्डन पे ध्यान देते तो इतना खाली नहीं रहता, पर उस टाइम मैं ध्यान नहीं दे पाई, मेरे पास थोड़ा टाइम की कमी हो गई थी, इसलिए मैं टाइम नहीं दे पाई गार्डन में। तो फ्रेंड्स चलिए आज का टॉपिक कैसा लगा कमेंट में बताना। अगर वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना। और हमारे गार्डन में अभी भी रेड लिली बहुत ही खूबसूरत खिल रहा है, पाँच दिन से ये फूल खिला हुआ है फ्रेंड्स, बहुत ही खूबसूरत लग रहा है। आप सब अगर ये वीडियो इंस्टाग्राम, फेसबुक, मौज कहीं भी देख रहे हैं तो वहाँ पे भी मुझे फॉलो करना। और यूट्यूब चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना फ्रेंड्स। आप सबके प्यार सपोर्ट की मुझे बहुत ज़रूरत है, तो प्लीज़ सपोर्ट कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक वीडियो को शेयर कीजिए। तो हम फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। Bye bye friends.